Hello दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel tech with Sam में। सो गाइस, आज मैं जो आपके लिए वीडियो लेके आया हूँ वो oneplus phone से रिलेटेड है। जो लोग oneplus phone का यूज़ कर रहे हैं उनको ये यूजली प्रॉब्लम फेस होता रहता है। प्रॉब्लम क्या है? ऐप launcher की प्रॉब्लम है। हम जैसे कि आप देख रहे होंगे स्क्रीन पर, हम कोई भी application सर्च करते हैं और सर्च करते ही ये देखिए स्क्रीन आउट हो जाती है और फिर वो हमारे होम स्क्रीन पे हमें ले आती है। जब भी हम उसको दोबारा से अगर हम फाइंड करते हैं तो फिर ऐप launcher क्लोज़ करके आता है और फिर दोबारा से हमें होम स्क्रीन पे लेके आ जाता है। तो ये जो प्रॉब्लम है ये oneplus के फ़ोनों में यूज़ली देखने को मिलता है। हमें कई बार जब application सर्च करनी होती है तो हमें 2 या 3-4 बार में उस चीज़ को हम सर्च करते हैं तब जाके वो हमें मिलती है। तो ये जो launcher की प्रॉब्लम है ये मैं इसको बताऊंगा आप कैसे ठीक कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो मैं आपसे बोलूँगा, अगर मेरे इस चैनल पे आप नए हो और आप चाहते हो कि इससे रिलेटेड आपको टेक्निकल से रिलेटेड आपको वीडियोस मिलती रहे, अपडेट मिलते रहे, तो आप पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए, ताकि ये वीडियो और किसी के भी काम आ सकते। तो ज़्यादा देरी ना करते हुए हम चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। तो गाइस, इसको आप बड़े ईजिली तरीके से आप इसको ठीक कर सकते हो। देखिए, अब जैसे कि कैलकुलेटर मैं ओपन कर रहा था, एक बार ओपन हो गया। अब मैं जैसे कि कोई दूसरी application ओपन करता हूँ तो ये वापस से ही देखिए ये इस तरह का लिखा आता है, oneplus launcher keep stopping the application, और इसको आप हटाओगे तो ये फिर होम पे आ जाता है। तो इसके लिए सिंपल सा तरीका क्या है, आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे आना है, सर्च पे आप जाओगे, ये 3 बिंदु दिख रहे होंगे आपको, तो इन 3 डॉट्स पे आपको देख स्काउट्स की सेटिंग होगी, स्काउट की सेटिंग्स पे आप क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद में ये यूज़ स्काउट जो ऑप्शन है इसको आप ऑफ कर दीजिए। इससे क्या होता है, जब आप सर्च में जाते हो तो सर्च में जाने के बाद में जब आप सर्च करते हो तो ये application के साथ साथ में गूगल भी सर्च करने लग जाता है, मतलब और application को इंटरनली सर्च करने लग जाता है, जिससे कि ये launcher क्रैश हो जाता है और आपको होम स्क्रीन पे ले जाता है। अगर आप ये सेटिंग बंद कर दोगे तो आप ईज़िली कोई भी application फाइंड करोगे तो ये जो launcher की प्रॉब्लम थी वो आपकी सॉल्व हो जाएगी। ओके गाइज, इसको क्लोज़ करने के बाद में स्काउट्स की सेटिंग ऑफ करने के बाद में आपका ये जो प्रॉब्लम था वो ठीक हो जाएगा। ओके गाइज, इस वीडियो में इतना ही था। Keep like, share and watch the video.